हेलोड ये स्टुडेंट्स दमशिन डेवलोप्मेंट अकैडमी में आप सभी लोग का स्वागत है और आज हम बात करेंगे एक्सोसाइज 7.5 के complete question के बारे में उसके selection के बारे में बात करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं और जानने की कोसिस करते हैं कि हम कौन सी प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं और राइट इस फ्रक्शन से एप्रोप्रियेट एडिशन और सब्ट्रक्शन देखिए यहां पर 1 है और यहां पर 2 है तो आपके सकते हैं 1 upon 5 और 2 upon 5 is equal to 3 upon 5 यहां कि प्लस का साइन हमें लगाना है यहां पे इस फ्रिक्शन के लिए हम क्या कर रहे है इड कर रहे है ठीक यहां भी देखिए अगर आप 5 और 5 में से अगर हम 3 को माइनस कर देगे तो 2 upon 5 बचेगा 5 upon 5 minus 3 upon 5 equal to 2 upon 5 होगा इसका answer सब्ट्रैक्ट करना होगा हमें हमें appropriate sign लगाने है यहां पे 2 है यहां पे 3 है 3 और 2 यह उम्मिल करके हो जाएंगे 5 यानि कि plus करना है हमें 2 upon 6 plus 3 upon 6 equal to 5 upon 6 बहुत है simple question है plus और minus का sign हमें लगाना है appropriate sign बताना है question number second के बारे हम बात करते हैं 1 upon 18 दिया हुआ है और 1 upon 18 दिया हुआ है यानि कि 2 upon 18 हो जाएगा इसका answer और इसी तरीके से अगर हम cancel out करें इसको 1 upon 9 हो रहा यह कैसे हो रहा इसको भी समझना पड़ेगा आपको कि अगर हम इसको cancel out करते हैं तो 2 1 जा 2 और 2 9 जा 8 यानि कि 1 upon 9 क्या होगा इसका required fraction होगा question number B के बारे में बात करते हैं 8 और 3 11 होगे 11 upon 15 हो जाएगा और ठीक इसी तरीके से अगर 7 upon 7 को minus कर देंगे 5 upon 7 से तो यह हो जाएगा 7 minus 5 upon 7 यानि कि 2 upon 7 यही इसका answer होगा correct required fraction ठीक इसी तरीके से अगर हम बात करें कि 1 upon 22 plus 21 upon 22 यह हो जाएगा completely 21 और यह 1 22 upon 22 cancel out करें कि 1 होगा इसका answer तो required answer होगा तो 1 होगा ठीक इसी तरीके से अगर हम बात करें यह वाले question के बारे में 12 upon 5 minus 7 upon 5 12 में से 7 को minus कर देंगे तो यह हो जाएगा 5 upon 15 तो 5 upon 15 को अगर cancel out करते हैं तो 5 upon 5 और 15 त्रीजा 5 त्रीजा 15 तो 1 upon 3 हो गया इसका answer तो इसी तरीके से अगर हम बात करें F वाले question के बारे में कि 5 upon 8 plus 3 upon 8 कितना हो जाएगा तो 5 upon 8 और 3 upon 8 की हो जाएगा 8 upon 8 cancel out करेंगे 1 होगा इसका answer required answer 1 होगा question number G के बारे में बात करते हैं 1-2 upon 3 है तो यह हो जाएगा 3133 में से 2 minus कर देंगे 1 upon 1 हो जाएगा तो 1 को हम 3 upon 3 लिख सकते हैं तो यह हो जाएगा 3 upon 3 minus 2 upon 3 3 upon 3 minus 2 upon 3 यानि कि 1 upon 3 answer हो जाएगा इसका completely जो required fraction होगा वो 1 upon 3 होगा तो 1 upon 4 और 0 upon 4 किसी भी number में 0 को plus करते हैं वो number कुद होता है तो 1 upon 4 इसका answer होगा जो required fraction होगा अब इसी में ही जो यह वाला question है 3 तो इसको हम लिख सकते हैं completely कि यहाँ पे अगर आप देखा जाए तो 5 3 is a 15 होगा तो 15-12 15-12 upon 5 यानि कि 3 upon 5 होगा तो जो required fraction होगा वो 3 upon 5 होगा क्योंकि 5 3 is a 15 हम लिख सकते हैं 5 3 is a 15 यह फिर 3 को लिख सकते हैं 15 upon 5 5 3 is a 15 तो 15-12 3 upon 5 इसका answer होगा question number 3 के बारे में बात करते हैं कि सुभम ने paint की 2 upon 3 walls space room का हर sister माध भी help करी उसने 1 upon 3 तो कितने दोनों ने मिलके करी तो 2 upon 3 और 1 upon 3 यह हो जाएगा 3 upon 3 होने की complete वो painting complete हो चुपी है यह दोनोंने मिल करके complete कर लिया है they painted complete wall together complete wall को यह उनोंने paint कर दिया question number 4 के बारे में बात करते हैं कि 7 upon 10 में से क्या minus करेंगे कि 3 upon 10 आएगा तो 7 में से 5 को minus करेंगे 4 upon 10 तो 3 upon 10 आजाएगा या फिर अगर box की value को find out करना है तो यह right side में जब इस तरह आएगा तो left side में minus होगा तो यह हो जाएगा 4 upon 10 तो 4 upon 10 इसका answer हो जाएगा cancel out करने के बाद 2 upon 5 होगा तो 2 upon 5 इसका answer हो गया इसी तरीके से बी बाला जो question है कि 5 upon 21 है तो यहां पे अगर 5 upon 21 और 3 upon 21 अगर दोनों को plus कर देंगे तो यह 8 upon 21 होगा जो कि इस missing fraction की value होगा ठीक किसी तरीके से आगा हम 3 upon 6 को अगर इस तरफ लाएंगे तो यह plus का 3 upon 6 हो जाएगा तो यह हो जाएगा 6 upon 6 यानि कि 1 तो इसका जो answer होगा वो 1 होगा right ठीक किसी तरीके से अगर हम जो यह question है 5 upon 27 में से अगर हम माइनस कर देते हैं 5 upon 27 को तो इसका जो अंसर होगा 7 upon 27 होगा तो जो missing fraction होगा वो 7 upon 27 होगा अब हम बात कर लिए थे question number 5 के बारे में कि जावीद वास गिवन 5 upon 7 of baskets of orange what fractions of orange was left in the basket कितने fractions orange के रहे गए है basket के अंदर यह दिखें यहां पर जावीद ने यह 5 upon 7 of basket of orange है total of 1 है इसके पास तो यह दिया हुआ है fraction में जावीद के पास 5 upon 7 right तो कितने बचे हुए है तो 1 में से minus कर देंगे 5 upon 7 को तो यह बचेगा हमारे पास 7 upon 7 minus 5 upon 7 तो 7 में से 5 upon 7 को minus करने पर क्या situation आ रहे आपको समझना पड़ेगा total 1 माल दिया और 5 upon 7 को minus कर दिया तो 7 में जा 7 minus 5 so 7 minus 7 7 into 7 7 minus 5 याने की 2 upon 7 तो जो बास्केट के अंदर जो औरेंज बचे हुए है वो 2 upon 7 बचे हुए पर आई होग कि यह जो exercise 7.5 वो आप सभी लोग को बहुत आची तरीके से समझाई होगी अगर आपको लगता है कि नहीं कोई doubt है कोई समस्या है किसी भी तरीके की कोई सुझाविया suggestion देना चाहते है तो इस number पर आप दे सकते हैं इसके लावा हमारे groups में जोड़ सकते हैं जिससे कि आपको जो भी doubt सोंगे doubt sessions में आप participate कर सकते हैं questions पूल सकते हैं so thank you so much and thanks for giving your precious time at the last God bless you thank you so much